नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। इस वक्त की जो खबर आ रही है वो है राजस्थान के श्री गंगानगर से, जहां एक कलयुगी बेटे ने अपने माँ बाप को सिर्फ इसीलिए घर से निकाल दिया कि माँ खांसती है। वृद्ध माता पिता ने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि जिस पुत्र के लिए उन्होंने मन्नतें मांगी वही इकलौता पुत्र बुढ़ापे में सहारा बनने की बजाय उन्हें बेसहारा कर देगा। जिला मुख्यालय पर सेतिया कॉलोनी बेगाराम मार्ग की गली नंबर 11 में पसीने से तरबतर वृद्ध दंपति को पड़ोसियों ने देखा तो हर कोई सोचने लगा कि आखिर बेटा ऐसे कैसे कर सकता है। वृद्धा की स्थिति तो ऐसी थी कि वह खुद कुर्सी पर बेसुध होकर बैठी थी। कुर्सी पर बैठी करीब 80 वर्षीय वृद्धा हरिया देवी पपनेजा की गर्दन कुर्सी के एक तरफ हो रही थी तो कभी दूसरी तरफ, माथे पर पसीने की बूंदें टपक रही थी। कुर्सी के पीछे से खड़ा धनुराम के चेहरे पर बेबसी छाई हुई थी। धनुराम को समझ नहीं आ रहा था कि आखिर क्या किया जाए। चूंकि हरिया देवी बोलने की स्थिति में नहीं थी, इसीलिए धनुराम से बात की गई। चेहरे पर हताशा तो आवाज में दर्द ही निकल रहा था। धनुराम ने कहा, घर परिवार में छोटी मोटी बात होती रहती है। उसकी पत्नी को दिखाई नहीं देता और उसको खांसी बलगम की बीमारी है। दिखाई नहीं देने के कारण वह इधर उधर बलगम थूक देती है। इससे पुत्र वधु पुत्र नाराज होते हैं। थोड़ा रुककर फिर बोलते हैं, कहते हैं घर में गंदगी है, साफ सफाई रखनी चाहिए, इसीलिए बार बार घर से निकलने के लिए कहते हैं। आज मुझे और मेरी पत्नी हरिया देवी को घर से बाहर निकाल दिया। उन्होंने बताया कि बेटा राकेश पपनेजा एक निजी फाइनेंस कंपनी में काम करता है और पुत्र वधु निजी स्कूल में अध्यापिका है। दोनों घर के दरवाजे को ताला लगाकर अपने काम में चले गए। दो पोतियां हैं, वो भी स्कूल चली गई हैं। जिस मकान की गैलरी में दंपति मौजूद थे उस मकान के बारे में धनुराम ने बताया कि इकलौता बेटा है, इसीलिए उसी के नाम मकान करवा दिया। उन्होंने बताया कि उसके 6 पुत्रियां, एक पुत्र में से एक पुत्री का निधन हो चुका है। पांचों बेटियां ब्याही जा चुकी हैं। इकलौते पुत्र राकेश के साथ ही वे रह रहे थे। पुत्र पुत्र वधु हरिया देवी की खांसी और बलगम बीमारी के कारण उन्हें अक्सर घर से निकलने के लिए कहते थे। मौके पर पहुंची बेटियां ने जब अपने माँ बाप को धूप में पसीने में, विशेषकर माँ को बेसुध कुर्सी पर बैठे देखा तो रुलाई फूट पड़ी। एक पुत्री बेसुध बैठी माँ को पंखी से हवा देने लगी तो उसने आंसू पोंछते हुए सिर्फ यही कहा, बेटियां ने तो रोना ही है। उधर मकान के बाहर मौजूद मोहल्ले वासी भी वृद्धजनों को देखकर तरह तरह की चर्चा कर रहे थे। मोहल्ले वालों ने धनुराम के पुत्र राकेश के मोबाइल पर कई बार फोन किए, लेकिन आगे से फोन ही नहीं उठाया गया। हर कोई यही सोच रहा था कि आखिर आगे क्या किया जाए। बेटे को तो बुढ़ापे की लाठी की तरह सहारा बनना चाहिए था, अपना पुत्र धर्म निभाना चाहिए था, लेकिन यह समझ से परे है कि आखिर इकलौता पुत्र कैसे पुत्र धर्म निभाना भूल गया।
तो घर में बात तो छोटी मोटी होती रहती है। ये बीमार है, बीमार है तो ये खांसी से बलगम भी आती हो सकती है, थूका भी जाता है।
अच्छा। हम्म
कहते हैं यहाँ घर में सफाई होनी चाहिए। यार मैं बूढ़ा आदमी है तो माड़ी मोटी तो गलती हो ही जाती है।
हम्म हम्म हम्म।
अपन घर से निकलो, घर से निकलो।
क्या किराए किराए पे रहते हो क्या?
नहीं नहीं, है लड़का हमारा।
अच्छा, आपके लड़के ने बाहर निकाला आपको?
हाँ हाँ, राकेश कुमार है।
क्या नाम है उसका? राकेश कुमार।
मेरी है 6 लड़कियां हैं, एक मर चुकी है, 5 हैं बाकी।
अच्छा, पांच लड़की है एक लड़का है।
हाँ
लड़के ने आपको घर से बाहर निकाल दिया।
हाँ, बस ऐसी बात।
सामान भी बाहर गिर दिया सड़क पे।
अपने आप ही देखो कुछ ना सामान हमारे पास जो आदमी को क्या होता है।
ये मकान किसके नाम है?
हम्म हम्म।
मकान तो मैंने तो उसको 5-6 लाख रुपया दे रखा है।
अच्छा
अच्छा,
नहीं, 5-6 लाख रुपया
उसको दे रखा है
अच्छा।
और मकान भी दे रखा है उसको।
न, मकान उसी का है।
अच्छा, मकान उसी के नाम करा रखा है।
हाँ, मैंने लिख पढ़ नहीं करवाई कि बेटा आएगा क्या
अच्छा,
हम्म।
है,
नहीं, मकान आपके नाम है क्या उसके नाम है?
उसके नाम ही है।
उसके नाम ही है।
और कोई ज़मीन है?
जमीन है 5 किले।
कितनी ज़मीन है? 5 किले।
कहाँ पे है जी, कहाँ पे है?
हाँ,
कहाँ पे है 5 किले जमीन?
चक 6 बजे में,
कौन सड़क है?
6।
चक 6 बजे मोगा।
ताज़ा तरीन खबरों के लिए fighter news को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई न्यूज़ अपडेट होते ही आपके फ़ोन की घंटी बज जाए।
Once again.